तो दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबोर्ड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class12 केमिस्ट्री का जो samplepaper है सेशन 2023 और 24 के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। इसमें जो पैटर्न है दोस्तों पेपर का, वही सेम पैटर्न आपके प्री बोर्ड और boardexam का होने वाला है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपको ये देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तीन घंटे आपको पूरा टाइम मिलेगा, सत्तर नंबर का आपका केमिस्ट्री का एग्जाम होता है, बाकी के जो तीस नंबर है वो प्रैक्टिकल के होते हैं। ठीक है, अब ये जो पेपर है इसमें टोटल थर्टी थ्री क्वेश्चन है, पाँच सेक्शन है। सेक्शन ए में दोस्तों सोलह एम सी क्यू है एक एक नंबर के, सेक्शन बी में पाँच क्वेश्चन है दो दो नंबर के, सेक्शन सी में सात क्वेश्चन है तीन तीन नंबर के, सेक्शन डी में दोस्तों दो क्वेश्चन है केस स्टडी वाले चार चार नंबर के, और सेक्शन ई में तीन क्वेश्चन है पाँच पाँच नंबर के। ठीक है, लॉग टेबल कैलकुलेटर इन सब का यूज़ आपको नहीं करना है, ज़रूरत पड़ी होगी लॉग कर लॉग निकालने की तो क्वेश्चन में जो है वैल्यू दी होगी। ठीक है दोस्तों, अब सेक्शन ए जो है वो देख लीजिए आप, ठीक है, जिसमें एम सी क्यू है सोलह। ठीक है, ये आपको बस डायरेक्ट आंसर भी लिखना है। ठीक है, आपको कौन सा ऑप्शन सही है, तो सोलह क्वेश्चन है इस तरीके के, ये आप देख लीजिए। फिर असर्शन रीज़न वाले भी क्वेश्चन है इसमें, एक एक नंबर के हैं सारे। ठीक है, तो लास्ट के जो चार क्वेश्चन है वो असर्शन रीज़न वाले हैं, शुरू के बारह वो एमसीक्यू है। अब सेक्शन बी जो है दोस्तों इसमें पाँच क्वेश्चन है, ठीक है, आपको दो दो नंबर के हैं। ठीक है, अब आप देख लीजिए, जैसे सेवनटीन है, इसके दो पार्ट हैं, पार्ट ए और पार्ट बी, तो दोनों एक एक नंबर का हो गया। फिर एटीन्थ है, नाइनटीन्थ में भी दो पार्ट है, तो एक एक नंबर के हो गए दोनों। ट्वेंटी में भी दो पार्ट हैं, लेकिन चॉइस भी है, तो या तो आप ऊपर वाले दो पार्ट करिए या नीचे वाले जो है आपको कन्वर्ट करना है। ठीक है, इन दोनों क्वेश्चंस में। फिर ट्वेंटी वन के भी दो पार्ट हैं। फिर आता है दोस्तों सेक्शन सी, इसमें सात क्वेश्चन हैं तीन तीन नंबर के। जैसे ट्वेंटी टू में दोस्तों तीन पार्ट हैं, ट्वेंटी थ्री जो है उसमें भी तीन पार्ट है, ट्वेंटी फोर तीन पार्ट्स है, फिर ट्वेंटी फाइव है दोस्तों, ट्वेंटी सिक्स उसमें भी तीन पार्ट्स हैं, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट। फिर आता है दोस्तों सेक्शन डी, जिसमें केस स्टडी वाले क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन है, फील्ड स्प्लिटिंग दे रखी है, टी टू टी जो होता है ट्रांसमिशन, ठीक है, T to G level, E G level ये वाला, तो इस तरह पे फिर इस पे बेस्ड क्वेश्चन है। ठीक है, ए बी सी तीन पार्ट्स हैं, ए में आपके पास चॉइस है, बी और सी में आपके दो करने हैं, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड, तो ये चार नंबर का क्वेश्चन है। ऐसे ही थर्टी वाला है दोस्तों, ये बैटरी वाला जो आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जो चैप्टर है उस वाले में दोस्तों टॉपिक है बैटरी वाला, उससे ये लिया गया है। ठीक है, फिर उस पर बेस्ड यहाँ पे तीन क्वेश्चन है और सी वाला जो पार्ट है उसमें आपके पास चॉइस है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये पेपर करना है। अब आता है सेक्शन ई, जिसमें पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन होंगे, इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, अब यहाँ देख लीजिए जैसे थर्टी वन है, इसमें छः पार्ट दे रखे हैं, लेकिन आपको कितने करने हैं, पाँच, कोई भी पाँच पार्ट आप इसमें से कर सकते हैं। फिर थर्टी टू जो है दोस्तों, उसमें या तो आप ऊपर वाले ए बी सी तीनों पार्ट्स कीजिए या नीचे वाले जो दो पार्ट हैं ए और बी वो करिए, ठीक है, चॉइस है आपके पास। थर्टी थ्री में भी आपके पास चॉइस है, या तो आप ऊपर वाला क्वेश्चन करिए या नीचे ये सारे जो पॉइंट्स लिख रखे हैं, जैसे ए के दो क्वेश्चन हैं, बी के तीन क्वेश्चन हैं, इन सभी को करिए। तो ये आपका केमिस्ट्री का पेपर है दोस्तों, लेंदी होने वाला है बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इसमें पार्ट्स बहुत हैं, हर क्वेश्चन के सब पार्ट्स हैं, जैसे one two three A B C इस तरीके से। तो आपको अच्छे से प्रिपेयर होके जाना है, ठीक है। और क्वेश्चन का लेवल भी हाई है थोड़ा, ठीक है, तो आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। तो ये केमिस्ट्री का आपका पेपर था, आपको पेपर का तो आइडिया लग गया होगा किस तरीके का आपका पेपर आने वाला है, किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं, कि कौन से क्वेश्चन कितने नंबर के होने वाले हैं, ठीक है। अब इसकी जो ऑफिशियल Marking Scheme है दोस्तों, ये जो sample paper आपको मैंने दिखाया, इसके जो ऑफिशियल आंसर्स हैं, तो चलिए अब मैं आपको इसके जो आंसर है वो दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी जो आपने sample paper देखा केमिस्ट्री का, उसी की ऑफिशियल Marking Scheme है, तो इसको ध्यान से ज़रूर देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा किस तरीके से आपको आंसर करने हैं क्वेश्चन को। अब सोलह जो क्वेश्चन थे वो एमसीक्यू थे, उनके सभी के आपको यहाँ पे आंसर दिख रहे होंगे, ठीक है। फर्स्ट का ए बी है, सेकंड का सी, थर्ड का डी, फोर्थ का ए है, फिफ्थ का बी, सिक्स्थ का ऑप्शन ए है, सेवेंथ का बी, एट्थ का सी, नाइन्थ का बी, टेंथ, इलेवेंथ दोनों का ए है, ट्वेल्थ का बी है। ट्वेल्थ में एक और क्वेश्चन था जो विजुअली चैलेंज बच्चे हैं, ठीक है, जो देख नहीं सकते हैं, उनका तो उन, उन उस क्वेश्चन का जो आंसर है डी है। थर्टीन्थ का सी, फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ का बी, सिक्सटीन्थ का डी, ठीक है। अब सेक्शन बी जिसमें दोस्तों दो दो नंबर के क्वेश्चन थे, ठीक है, तो ये आपको करना था, ये सारा उसका सोल्यूशन दे रखा है। हर स्टेप के बाद मार्किंग है ब्रैकेट में जो लिखी हुई है, उसका आपको ध्यान देना है कि कितने स्टेप करने पे आपको कितने नंबर मिलने वाले हैं। तो स्टेप वाइज आपको सॉल्व करना है, डायरेक्ट आंसर नहीं लिखना बिल्कुल, ठीक है, तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ये दो दो नंबर के क्वेश्चन थे दोस्तों। अब जैसे ट्वेंटी था, इसमें दो पार्ट्स थे ए और बी, और इसमें चॉइस भी थी, ठीक है, तो आप किस तरीके से आपको रिएक्शन लिखनी है वो आप देख सकते हैं। फिर आता है दोस्तों सेक्शन सी, जिसमें तीन तीन नंबर के क्वेश्चन थे, ठीक है, पार्ट्स थे, सब पार्ट्स ए बी सी, तो हाँ, सबकी मार्किंग या साइड में लिखी हुई है, रिएक्शंस लिखे हुए हैं, जो आंसर है सही, जैसे Reimer Tiemann reaction, William synthesis, Williamson, Stephen reaction, ये सारी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इंपॉर्टेंट है आपके पेपर में, ठीक है, कोई सी भी रिएक्शन आ सकती है। अभी आप फिलहाल ये देख लीजिए किस तरीके से आपको आंसर मिल रहे हैं हर स्टेप के, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपका आंसर गलत आया तो पूरा ही गलत है, नहीं, अगर आपने स्टेप करे, आपके कुछ स्टेप सही हैं तो आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। अभी मैकेनिज्म वाली जो रिएक्शन है, फिर दोस्तों केमिकल काइनेटिक्स, फिर आता है सेक्शन डी दोस्तों, जिसमें केस स्टडी थी, ठीक है, ये आप देख लीजिए, ए बी और सी तीन पार्ट्स थे 29 क्वेश्चन के, चॉइस भी थी। फिर 30 जो था उसमें भी दोस्तों तीन क्वेश्चन, तीन पार्ट थे, ए बी और सी, ठीक है, सबके यहाँ पे आंसर अच्छी तरीके से लिखे हुए हैं, ठीक है। और ये इसमें चॉइस थी सी वाले में, उसका भी यहाँ पे आंसर लिखा है। अब सेक्शन ई जो है दोस्तों, जिसमें पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन थे, इसमें छः थे, जैसे 31 में आपको कोई 5 करने थे, सबके आंसर यहाँ शॉर्ट में लिखे गए हैं, आपको थोड़ा एक्सप्लेन और करना था, ठीक है। ये आप बस ये रीज़न भी लिख देते तो भी आपका हो जाता है, क्योंकि एक एक नंबर है हर पार्ट का। 32 दोस्तों ए बी और सी, उनकी मार्किंग और आंसर लिखे हुए हैं। फिर जो चॉइस वाला तो क्वेश्चन था उसमें भी ए और बी दोनों पार्ट का यहाँ पे अच्छे से बताया गया आपको। फिर 33 जो था दोस्तों, उसमें आपको कंपाउंड्स बताने थे, फिर उनकी रिएक्शन बतानी थी, तो ये अच्छी तरीके से आप रिएक्शन देख लीजिए कैसे है। फिर जो चॉइस वाला क्वेश्चन था वो भी आपने यहाँ पे देख लिया, ठीक है, उसमें आपको ऑर्डर वाइज करना था बी पार्ट में जैसे, तो ये आप देख सकते हैं आपका आंसर की है ऑफिशियल। अभी जो samplepaper दिखाया था दोस्तों उसी की ऑफिशियल आंसर की है। इसको देख के आपको आइडिया लग जाएगा किस तरीके से आपको जो है स्टेप वाइज मार्किंग होने वाली है, कैसे आपको अपने आंसर को लिखना है, ठीक है। और इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी boardexam के लिए, प्री बोर्ड्स के लिए भी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने अच्छे से samplepaper और आंसर की देख ली है। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के samplepaper के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.